हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में है। गाइज आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं जो women's T twenty world cup start हो रहा है, पहला मुकाबला खेला जाएगा Bangladesh women's versus Scotland women's के बीच में। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाली है ताकि अगर आप भी इस मैच में इन्वेस्ट करना चाहते हो, स्मॉल लीग की बेहतरीन टीम बनाना चाहते हो, क्लीन स्वीप करना चाहते हो, ग्रैंड लीग में बहुत अच्छी रैंक लाना चाहते हो, वीडियो आप लोगों के लिए बनाई जा रही है। तो बस वीडियो को आप लोग फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा ताकि जो भी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ आप भी अच्छे से समझ पाओ। तो चलिए वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो ICC T twenty world cup का ये मुकाबला तीन अक्टूबर को तीन बज के तीस मिनट पर आप लोगों को अपने भारत टाइम अनुसार होता हुआ दिख जाएगा। अच्छा, सबसे पहले वीडियो के कमेंट में जाओ, कमेंट करो, आप बताओ आप कौन सी टीम को सपोर्ट कर रहे हो, क्या लगता है कि आज का मैच कौन सी टीम विन करने वाली है, ठीक है, कमेंट ज़रूर करना। बाकी सबसे पहले देखो स्क्वाड डिटेलिंग की बात करते हैं। बांग्लादेश वुमेन्स के बारे में पहले मैं आपको बताऊंगा, फिर स्कॉटलैंड वुमेन्स के बारे में बताऊंगा, फिर जब दोनों टीम आपस में खेलती हैं तो टॉप जो खिलाड़ी हैं वो कौन से खिलाड़ी हैं जो कि अपने फैंटेसी टीम में हम लोगों को लेके चलना है। बाद में आप लोगों को मैं पिच रिपोर्ट और प्लेइंग इलेवन भी बताने वाला हूँ, तो बस दिल थाम के बैठे रहिए। तो ये स्टार्ट करते हैं। दिलेरा अख्तर अगर फॉर्म की बात की जाए दस उनतालीस इक्कीस चार छः सत्रह तैंतीस, तो ये इनका फॉर्म है। डिसेंट सा फॉर्म है, बहुत अच्छा या फिर बहुत बुरा नहीं कह सकते हैं, ठीक है। और right hand batting wicket keeper batter हैं। सथनी रानी की बात करते हैं, राइट हैंड बैटिंग करेंगे। तेईस और बाईस अगर छोड़ दिया जाए तो ज़्यादातर मैचों में फ्लॉप हैं। मुर्शिदा खातून की बात करते हैं, लेफ्ट हैंडर है, अस्सी पचास छियालीस, ठीक है। बाकी ज़्यादातर मैचों में ये भी फ्लॉप है, लेकिन चलती हैं तो अच्छा करती हैं। निगार सुल्ताना इस टीम के एक ऐसी खिलाड़ी है ना, मैं इनको कई बार देखा हूँ, सामने न्यूजीलैंड की टीम हो, ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम हो, वुमेंस में ऑस्ट्रेलिया टीम का कोई बराबरी नहीं है, उन सब टीमों के अगेंस्ट भी ये अकेले वन वुमेन्स आर्मी ये खड़े रहती हैं। तो आप इससे इस खिलाड़ी का अंदाज़ा लगा सकते हो, ज़बरदस्त खिलाड़ी है, ठीक है। और मुर्शिदा खातून की बात करते हैं, नहीं मुर्शिदा खातून का तो मैंने बता दिया, निगारा सुल्ताना की बात मैं अभी बता रहा तो आप लोगों को। हाँ, रितु मोनी की बात करते हैं, right hand batting, right arm medium bowling करती हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों करती हैं, लेकिन बॉलिंग से ओवर वगैरह थोड़ा श्योर नहीं रहता है, बाकी अच्छी खिलाड़ी हो सकती हैं क्योंकि ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं। Shorna Akter right hand batting करती हैं, डिसेंट सा रिसेंट फॉर्म में बहुत अच्छा या फिर बहुत बुरा नहीं कह सकते हैं। राबिया खान की बात करते हैं, और फॉर्म उतना कोई खासा देखने को मिल नहीं रहा है, बाकी एज अ डिफरेंशियल जीएल वगैरह में चाहो तो ले सकते हो। नाहिदा अख्तर इस टीम के एक प्रॉपर बॉलर हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करती हैं, इंपॉर्टेंट बॉलर हैं, जनरली ये विकेट निकालती हैं। सुल्ताना खातून की बात करते हैं तो बहुत गंदा इनका फॉर्म देखने को मिल रहा है, हाँ, मिल रहा है। सेम मारूफा अख्तर का भी ज़्यादातर मैचों में विकेट लेस गई हैं, अदरवाइज़ दो विकेट ये कम से कम निकाल देती हैं। बाकी जहानारा आलम इस टीम की सबसे स्ट्राइकर बॉलर हैं, सबसे मेन बॉलर हैं, लेकिन फॉर्म बिल्कुल इनके हक में नहीं है। सोबेना मुश्तरी की बात करते हैं तो टोटली फ्लॉप है, राइट हैंड बैटिंग करती हैं। फाहिमा खातून की बात करते हैं, डिसेंट सा फॉर्म है। बाकी ताज नेहर की बात करते हैं, इन, इन्होंने भी दो मैच खेला, सत्रह और सोलह किया है।
और दिशा विश्वास की बात करते हैं, बॉलिंग भी करती हैं, उतना कोई खासा फॉर्म देखने को मिल नहीं रहा है। तो ये देखो पूरे बांग्लादेश स्क्वाड है, जो भी खिलाड़ी है जैसा भी फॉर्म है आपके सामने है, ठीक है। आप किसको लेना है आप बेहतर डिसाइड खुद भी कर सकते हो। बाकी मेरी टीम देखना चाहते हो तो वीडियो में बने रहो, स्किप करके टीम देखने जाओगे कुछ नहीं समझ पाओगे। देखो स्कॉटलैंड वुमेन्स की बात करते हैं तो सारा ब्रेंस इस टीम के विकेट कीपर बैटर और जनरली ये भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करती हैं, अच्छी खिलाड़ी हैं। साठ, चौंतीस, इकतालीस, बीस, चौबीस कुछ अच्छी पारियाँ इनकी है, ठीक है। सस्किया होरिया की बात करते हैं, भाई परफॉर्मेंस ज़बरदस्त है, प्लस पार्ट टाइम बॉलिंग भी करती हैं, तो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। कैथनी ब्रेंस इस टीम की सबसे प्रॉपर ऑलराउंडर खिलाड़ी, इनफैक्ट आप अपनी फैंटेसी टीम में इनको सीवीसी करके चलना है। प्रियनाज चटर्जी की बात करते हैं, right hand batting, right arm medium bowling करती हैं, फॉर्म देखिएगा ठीक ठाक सा फॉर्म है। लॉर्ना जैक की बात करते हैं, विकेट कीपर बैट, बैटर हैं, as a differential grand league में आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, पच्चीस तीस भी कर देती हैं ना तो जीएल में अच्छी खिलाड़ी हो सकती हैं। मेगान मैकोल की बात करते हैं, और चौबीस और पचास बाकी ज़्यादातर फ्लॉप पारियाँ ही हैं। कैथनी फ्रेशर की बात करते हैं, ग्रैंड लीग वाली ये ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं, ज़रा ध्यान इनके ऊपर ज़रूर रखिएगा। डार्सिया कार्टर की बात करते हैं, परफॉर्मेंस वाइज तो अच्छी खासा परफॉर्मेंस इन्होंने दिया है, बाकी फैंटेसी टीम में ज़रूर जगह बना लेंगे। Right hand batting, right arm off break bowling करती हैं। रैचल सैल्टर की बात करते हैं, इस टीम की एक प्रॉपर बॉलर में से एक हैं। ओलिविया बेल की बात करते हैं तो इन्होंने परफॉर्मेंस दिया है, दो दो विकेट तो कम से कम इनसे एक्सपेक्ट ज़रूर करोगे आप सेकंड बॉल में तो इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। अब इतना मकसूद की बात करते हैं, हिजाब लगा के खेलती हैं, आप लोगों ने इनको देखा होगा, ठीक है यार, मुझे लगा यार ये कौन खिलाड़ी खेल रहा है, तो आप इनका परफॉर्मेंस देख सकते हो। उसके बाद हैना रैनी की बात करते हैं, एक मैच में पाँच विकेट भी इन्होंने निकाला, बाकी दो दो विकेट इन्होंने निकाला है, बाकी ज़्यादातर मैचों में विकेटलेस भी जाती हैं। अलिसिया सेल्टर चौवालीस और तेईस, बाकी कुछ खासा नहीं किया है, फिर डबल डिजिट में भी नहीं गई हैं। एबी एटनी ड्रमंड की बात करते हैं तो टोटली फ्लॉप है। बाकी कोल एबल की बात करते हैं तो इन्होंने भी देखिएगा ज़्यादा कुछ परफॉर्मेंस दिया नहीं है। तो ये तो हो गया दोनों टीमों का स्क्वाड, बेहतर आपको मालूम चल गया होगा जितने भी स्क्वाड में खिलाड़ी हैं सारे बारे सभी के बारे में। अब हेड टू हेड पे एक नज़र देखते हैं तो भाई पांच मैचेस हुए हैं और बांग्लादेश वुमेन्स की टीम मजबूत है, स्कॉटलैंड वुमेन्स के कंपेयर में मजबूत है। पांचों मैच इन्हों इन्हीं लोगों ने विन किया विन किया है। अच्छा देखो, कुछ लोगों को ना वुमेन्स क्रिकेट में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं होता है, उनको ज़्यादातर खिलाड़ियों के बारे में नॉलेज नहीं होता है, कौन सी टीम मजबूत है कौन सी टीम कमज़ोर है। तो सिंपल सा मैं आपको एक टेक्निक बताता हूँ, फार्मूला बताता हूँ। जो मेंस क्रिकेट रहती है ना, सेम वुमेन्स क्रिकेट भी वही मतलब टीम की स्ट्रेंथ रहती है। जितनी मजबूत बांग्लादेश की मेंस की टीम है उतनी मजबूत आप कह सकते हो वुमेन्स की टीम है। जितनी मजबूत स्कॉटलैंड की मेंस की टीम है उतनी मजबूत स्कॉटलैंड की वुमेन्स की टीम है। सबसे बेस्ट एग्जांपल है ऑस्ट्रेलिया की टीम। या आप मेंस क्रिकेट में देख लो या फिर आप वुमेन्स क्रिकेट में देख लो, तो सबसे इजी होता है क्योंकि वुमेन्स मैच बहुत लोग और देखना मतलब पसंद नहीं करते हैं, ठीक है, मतलब समझ में भी नहीं आता या फिर लोगों को, को, कोई भी रीज़न हो सकता है कि इंटरेस्ट नहीं आता है। तो कौन सी टीम मजबूत है, विन कर सकती है, ये आप मेंस क्रिकेट से अंदाज़ा लगा सकते हो, ठीक है। हेड टू हेड में देख लेते हैं कुछ रिसेंट जो मैचेस खेले गए हैं, जो पांचों मैच वैसे बांग्लादेश की ही टीम ने विन किया है। यहाँ पे देखो स्कॉटलैंड की टीम सतहत्तर करके ऑल आउट हो जाती है, उन्नीस सितंबर 2022 की बात है, दो साल पहले की, जो कि बांग्लादेश की टीम चार विकेट गंवाती है, मैच को विन करती है। अब इस मैच में टॉप परफॉर्मर देखो लॉर्ना जैक के बाईस हैं, सारा ब्रेंस के चौदह हैं, रेचन सेल्टर के दो विकेट हैं, कैथनी फ्रेसर के एक विकेट है, हाना रैनी के एक विकेट है, निगार सुल्तान चौबीस, नाहिदा अख्तर दो विकेट। अगेन स्कॉटलैंड की पूरी टीम सतहत्तर पे ऑल आउट होती है, बांग्लादेश एक विकेट को खोती है, मैच को विन करती है। I think ये सीरीज खेला गया था दो हज़ार बाईस में दो मैचों का। सारा ब्रेंस का अगेन नाम है उनतीस के साथ, कैथनी ब्रेंस के एक विकेट के साथ, मुर्शिदा खातून पचास के साथ, नाहिदा अख्तर अगेन इनका नाम है दो विकेट के साथ, रितु मोनी एक विकेट के साथ है। इस मैच को भी बांग्लादेश की टीम विन करती है, निगार सुल्ताना इंपॉर्टेंट है। अगेन देखो मुर्शिदा खातून का नाम रिपीट होना है, कैथनी ब्रेंस का नाम रिपीट हो रहा है, फिर नीचे देखिएगा अगेन कैथनी ब्रेंस का नाम रिपीट हो रहा है, नाहिदा अख्तर का नाम आ रहा है, निगारा सुल्ताना का नाम आ रहा है। अब देखो वुमेन्स क्रिकेट है, मैं आपको बता रहा हूँ वुमेन्स में ना कुछ कॉमन खिलाड़ी होती हैं जो कि 99% मैचों में परफॉर्मेंस करके देती हैं। जब मैं टीम बताऊंगा ना तो आपको समझा दूंगा। जैसे मैंने जो ऑलराउंडर्स बताए, कैथनी ब्रेंस हो गए हैं, यहाँ से निगार सुल्ताना जो इनकी विकेट कीपर हैं, ये कुछ कॉमन खिलाड़ी हैं जो कि ज़्यादातर मैचों में जब टीम लड़खड़ाती है या फिर कैसी भी सिचुएशन होती है ना, ये खिलाड़ी सामने आती हैं, फ्रंट फुट पे आती है, खुद टीम के लिए परफॉर्मेंस करती हैं। पिच रिपोर्ट की बात करते हैं तो शारजाह क्रिकेट स्टेडियम और यूएई का ग्राउंड रहने वाला है। पहले देखो ये जो टूर्नामेंट है वो बांग्लादेश में होने वाला था, लेकिन आपको मालूम है बांग्लादेश में अभी कुछ माहौल वगैरह सही नहीं चल रहा है, इसके वजह से ये जो टूर्नामेंट है यूएई में शिफ्ट कर दिया गया था। अगर बाउंड्री डायमेंशन की बात की जाए तो ये बासठ मीटर की बाउंड्री है, जहां पे पैंसठ मीटर अराउंड आप लोग मान के चल सकते हो। मेंस क्रिकेट में तो भाई दो दो सौ रन यहाँ पे इजीली बनता है। अगर वुमेंस की बात की जाए तो एवरेज स्कोर 150 के समथिंग आप लोग मान के चल सकते हो, ठीक है। I think 150 आप लोगों को बनता हुआ दिखना चाहिए। बाकी अगर उल्टा पुल्टा हो जाता है तो फिर ये नंबर्स आप लोगों को 115 120 के भी समथिंग आते हुए दिख सकता है। तो वुमेंस क्रिकेट है, एग्जैक्ट पिच रिपोर्ट बताना काफ़ी मुश्किल होता है। जैसे कि टी टेन होता है ना भाई, सी एस वगैरह का, सेम वुमेंस का पिच रिपोर्ट होता है। बाकी क्वालिटी वाइज ये क्रिकेट होता है, एक तो आईसीसी का टूर्नामेंट है तो क्वालिटी तो आप लोगों को इसमें बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। लास्ट आठ लास्ट आठ मैचों की अगर बात की जाए इस वेन्यू पे तो तीन मैच को फर्स्ट बैट करने वाली टीम ने पांच मैच को चेजिंग साइड ने विन किया है। स्कॉटलैंड बांग्लादेश की साइड ने कभी इस वेन्यू पे मैच खेला नहीं है। रिसेंटली कुछ मैचेस खेले गए हैं, देखो पाकिस्तान वुमेंस यहाँ पे नवासी करती है, न्यूजीलैंड वुमेंस की टीम चेज कर जाती है। लगभग भाई आठ साल पहले का ये डाटा है, 2017 का।
आठ विकेट पेसर, एक विकेट मात्र स्पिनर को मिलता है। न्यूजीलैंड की टीम 126 करती है, पूरी पाक की टीम चौरासी बना के ऑल आउट हो जाती है। सात विकेट पेसर, चार विकेट स्पिनर, न्यूजीलैंड की टीम डेढ़ सौ करती है। पाकिस्तान की वुमेन्स फिर से चेज नहीं कर पाती, 111 करती है। तीन विकेट पेसर, सात विकेट स्पिनर, न्यूजीलैंड एक सौ सैंतालीस करती है। पाक की टीम यहाँ पे अगेन चेज नहीं करती है। चार विकेट पेसर, छः विकेट स्पिनर। तो अगर एक मैच को यहाँ पे छोड़ दिया जाए तो ज़्यादातर मैचों में फर्स्ट बैट करने वाली टीम ने मैच को विन किया है, आ, आ, विन किया है और एवरेज जो स्कोर है वह one twenty two one thirty यही आप लोगों को बनता हुआ दिख जाएगा। और विकेट की बात की जाए, मैं यही कहूँगा इक्वल सपोर्ट मानना और स्पिनर पेसर दोनों को, खास करके वुमेंस क्रिकेट में स्पिनर पेसर के कंपेयर में और अच्छे होते हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। अच्छा, प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं दोनों टीमों की क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है। तो बांग्लादेश के तरफ से दिलेरा अख्तर और साथिनी रानी ओपन कर सकती है, मुर्शिदा खातून वन डाउन, निगार सुल्तान, फिर आप लोगों को रितु मोनी, शोरना अख्तर, राबिया खान, नाहिदा अख्तर, सुल्ताना खातून, मारूफा अख्तर, जहानारा आलम। बाकी स्कॉटलैंड की तरफ से सारा ब्रेंस, साक्षी हॉर्ली, कैथनी ब्रेंस वन डाउन, बाकी Priyanka Chatterjee, Lauren Jack, Megan McColl, Katherine Fraser, Darney Carter, Rachel Salter, Olivia Bell और अब अबाता मकसूद, ये कुछ 11 खिलाड़ी आप लोगों को खेलते हुए दिख सकते हैं। बाकी चलिए देखते हैं आज के मैच से रिलेटेड हमारी क्या कुछ फैंटेसी टीम बन के रेडी हो रही है। देखो स्टार्ट करते हैं विकेट कीपर सेक्शन से। उम्मीद है कि आप लोग वीडियो देखकर समझकर यहाँ पे चीज़ें आ रहे होगे, तभी जो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा समझाऊंगा आप लोग अच्छे से रिलेट कर पाओगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल वीडियो देखो छोटी से इंपॉर्टेंट है, वॉच करके आना। देखो विकेट कीपर में निगार सुल्ताना, सारा ब्रेंस दोनों को मैं टीम में लेके चल रहा हूँ। दोनों देखो अपनी टीम के तरफ से इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं और जैसे मैंने आपको वीडियो में कहा है कि वुमेन्स क्रिकेट में 90 टू 95 परसेंट कुछ कॉमन खिलाड़ी होते हैं जो कि जनरली परफॉर्मेंस करते हैं। अच्छा, वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले स्किप मत करो, बात सुन लो। telegram चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, लिंक वर्क ना करे तो सिंपली से क्रिक टू फाइव एट जीरो अगर आप चाहो तो लिख करके सर्च करके आ सकते हो। बाकी हाँ बताता चलूँ, जो मेरा पर्सनली इन्वेस्ट रहेगा Choice 11 और Boom11 के एप्लीकेशन पर रहेगा। लीडर बोर्ड ऐड हो चुका है वुमेन्स वर्ल्ड कप के लिए स्पेशल, तो आप लोग जरूर चेकआउट कर लेना। No TDS no GST, बिल्कुल मुफ्त एप्लीकेशन है। बैटिंग से देखो मुर्शिदा खातून, एस हॉर्ली जो कि पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर सकती हैं, फॉर्म बहुत ज़बरदस्त है, इनको लेके चल रहा हूं। बाकी स्मॉल लीग का कौन खिलाड़ी, ग्रैंड लीग का कौन खिलाड़ी, ये सब कुछ वीडियो में मैंने आपको बताया हुआ है। ऑलराउंडर से देखो कैथनी ब्रंस, रितु मोनी, शोरना अख्तर को लेके चल रहा हूं। बाकी के फ्रेशर को मैंने एज अ डिफरेंशियल टीम में लिया है। मात्र 17 से 18 परसेंट लोग अपनी टीम में ट्राई कर रहे हैं। हो सकता है मैच स्टार्ट होते होते ये हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ के 20 परसेंट हो, फिर भी इस खिलाड़ी की काबिलियत को ये परसेंटेज नहीं दर्शाता है जितने बेहतरीन इनका फॉर्म है जो कि मैंने वीडियो में दिखाया है। पी चटर्जी का विकल्प है, जीएल में देख लेना। बाकी रितु मोनी होप की इनका ऑफर ना कटे तो इंपॉर्टेंट है।
बॉलिंग से नाहिदा अख्तर, आर शेल्टर, राबिया खान, इन तीनों को लेके चल रहा हूँ। अच्छा देखो जहानारा आलम का फॉर्म अच्छा नहीं है, लेकिन फर्स्ट इनिंग के बॉल में ये इंपॉर्टेंट हो सकती है because striker bowler है, सामने वाली टीम बहुत स्ट्रांग नहीं है, तो कम से कम दो विकेट आप लोगों को फर्स्ट इनिंग के बॉल में निकाल के दे सकती है because death में भी बॉलिंग करेंगे ये। अच्छा सीवीसी की बात कर लेते हैं तो कैथनी ब्रेंस मेरी कैप्टन रहेंगे। वाइस कैप्टनसी की बात की जाए तो देखो दुनिया जा रही है रितु मोनी के साथ, आप बिल्कुल जा सकते हो, और नाहिदा अख्तर को चाहो तो वीसी बना सकते हो। देखो दोनों टीमें अपने विकेटें गिराने वाली हैं, तो इसका मतलब ऑलराउंडर्स बॉलर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फिलहाल देखो रितु मोनी को मैं भी कर रहा हूं, लेकिन निगारा सुल्तान जैसे मैंने बताया कि स्ट्रॉन्ग टीम के भी अगेंस्ट इन्होंने बहुत अच्छे रन बनाए हुए हैं, तो ये इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। आफ्टर टॉस हो सकता है मैं अपनी टीम का वीसी इनको कर दूं because wicket keeping वगैरह से भी ये कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट दे सकती हैं, पच्चीस तीस भी कर देती हैं, दो चार कैचिंग स्टंपिंग पकड़ लेती हैं, तो ईजी वाइस कैप्टन वाला तो काम कर ही देंगे। बाकी देख लो फिलहाल Kathy Burns captain, Ritu Moni vice captain, और जो भी चेंज होगा आपको यहाँ पे मालूम चलेगा। उम्मीद है वीडियो पसंद आई, लाइक करना, जो लोग चैनल पे नए होंगे सब्सक्राइब करना, बाकी telegram पे रहना, जो भी टॉस के बाद अपडेट आएगा मैं आपको बता दूंगा। तो मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।